हेलो दोस्तों, मैं हूं कल्पना और DABIS kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आप और हम मिलकर बनाते हैं methi matar malai ki sabzi बिल्कुल restaurant style mein कमाल की बनती है और आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए बनाते हैं इस रेसिपी को। यहाँ मैंने मेथी को धो के साफ़ करके कट करके ले लिया है। मेथी को रख दीजिए साइड में और ले लीजिए पैन या कढ़ाई और उसमें डाल दीजिए दो TABLESPOON के बराबर ऑयल। ऑयल को अच्छे से गर्म होने दीजिए, साथ में डाल दीजिए एक चम्मच उसमें जीरा, एक यहाँ डाल रही हूँ मैं तेज़पत्ता, आठ से दस लौंग और काली मिर्च दोनों ही मैंने मिक्स करके लिए। एक कटोरी यहाँ मैं प्याज डाल रही हूँ जो मैंने रफली चॉप करके लिए हैं, एक इंच टुकड़े में कटा हुआ अदरक और साथ ही हम डाल देंगे इसमें कुछ लहसुन की कलियाँ। Methi matar malai की ग्रेवी बनाना बहुत ही आसान है, सभी को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसको रिच बनाने के लिए डाल दीजिए आठ से दस काजू। थोड़ी सी हरी मिर्ची मैंने यहाँ कट करके ली है, वो भी मैंने इसमें डाल दी है। अब हम इन सभी को अच्छे से सौते कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, जब तक ये सौते हो रहे हैं आप काट लीजिए एक टमाटर। तो गाइस, मैंने टमाटर पहले ही कट करके लिया था, वो मैंने इसमें डाल दिया। यहाँ मैं एक टमाटर का यूज़ कर रही हूँ क्योंकि ये बहुत ही खट्टा है, ये देसी वाला टमाटर है। टमाटर को अच्छे से गलने दीजिए और साथ में रख लीजिए एक पैन। तो गाइस, जब तक टमाटर हमारे सौते हो रहे हैं, हमने एक पैन रख लिया है और उसमें डाल दिया है ये पानी ताकि हम मटर को अच्छे से बॉईल कर सकें। एक चम्मच इसमें डाल देना है नमक और साथ में एक चम्मच आपको डाल देनी है इसमें शक्कर। तो गाइस, इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेना है। जैसे ही पानी गर्म होने लग जाए इसमें आपको डाल देने हैं मटर। तो मैंने इन्हें अच्छे से मिक्स कर लिया है और पानी भी हमारा गर्म होना शुरू हो गया है। तो गाइज़, मैंने यहाँ कच्चे वाले मटर लिए हैं उबालने के लिए, ताकि और चीनी और नमक इसलिए डाला है ताकि इनका कलर बिल्कुल भी चेंज ना हो। अब बॉल आने लगा है तो आप इसका ढक्कन ढक दीजिए और देख लीजिए मसाले को। तो गाइज़, मसाले में टमाटर हमारे अच्छे से गल गए हैं। अब डाल दीजिए इसमें हल्दी, एक चम्मच धनिया और साथ ही मैं यहाँ कश्मीरी लाल मिर्च का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो तीखी वाली भी यूज़ कर सकते हैं। बस इससे इसका कलर और फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अब डाल दीजिए इसमें थोड़ा सा नमक, नमक स्वाद अनुसार। बस अब आपको टमाटर को अच्छे से मिक्स कर लेना है और देख सकते हैं कि तेल मसाले ने तेल छोड़ना शुरू कर दिया। बस गैस की फ्लेम को कर दीजिए बंद और मटर को देख लीजिए। तो गाइस, मटर भी हमारे अच्छे से पक के तैयार हो गए हैं, आप देख सकते हैं। मटर को छानकर एक साइड में ले लीजिए और मसाले को डाल दीजिए मिक्सर जार में। तो गाइस, ये ठंडा हो चुका था इसलिए मैंने इसको इसमें ले लिया है और कढ़ाई को आपको अभी धोने के लिए नहीं रखना, हमें इसमें और भी काम करना है। तो गाइस, इसमें थोड़ा सा पानी डाल दीजिए क्योंकि ये सूखा है तो जल्दी पिसेगा नहीं। बस इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना के तैयार कर लेना है। मटर को मैंने छान के बिल्कुल एकदम चिल्ड यानी बर्फ़ वाले पानी में डाल दिया है ताकि इसकी कुकिंग प्रोसेस बंद हो जाए और ये देख सकते हैं कि वो अच्छे से गल चुके हैं।
अब मटर को रख लीजिए साइड में और कढ़ाई को फिर से रख दीजिए और इसमें डाल दीजिए एक चम्मच शुद्ध DESI GHEE। यहाँ मैंने गाय गाय का घी यूज़ किया है। और फ्रेंड्स इसमें अब हम डाल देंगे वो जो हमने मेथी कट करके रखी थी, उसे हमें इसमें डाल देना और इसे अच्छा सा भूंज लेना है ताकि इसकी कड़वाहट कम हो जाए और ये बहुत अच्छे से पक जाए। बस इसे हमें बहुत अच्छे से पका लेना है और इसकी कड़वाहट को कम कर लेना है और इसमें डाल देना है थोड़ा सा नमक ताकि इसका स्वाद बढ़ जाए। तो फ्रेंड्स इसी तरह से मैंने इस मेथी को भी भूंज के तैयार कर लिया है और इसे निकाल लेते हैं हम एक बाउल में। मेथी भी तैयार हो गई, मटर भी तैयार हो गए हैं उबल के। तो गाइस और हमने मसाला भी तैयार करके रख लिया है। तो चलिए क्यों ना हम इसका एक बहुत ही ज़बरदस्त सा तड़का बना लेते हैं। तो गाइस मैंने यहाँ उसी कढ़ाई में तेल डाल दिया है दो TSP के बराबर और एक आधा चम्मच मैंने इसमें जीरा लगाया डाला है तड़का लगाने के लिए और उसी ग्रेवी को मैंने इसमें डाल दिया है। और जार को भी आपको इसी में धो के डाल देना है ताकि जो मसाला उसमें चिपका होता है वो भी अच्छे से साफ़ हो जाए। बस इस सबको अच्छे से उबाल आने तक पकाना है और डाल देने हैं इसमें मटर और डाल देनी है भाई मेथी, जो क्योंकि हम भाई methi matar malai बना रहे हैं तो उसमें ये मेथी तो डालना बनता है। अब हम इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब आप देख सकते हैं कि ये अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें ये थिकनेस बहुत ज़्यादा है। तो इस थिकनेस को मेंटेन करने के लिए हम इसमें डालने वाले हैं रूम टेम्परेचर वाला दूध। तो गाइस रूम टेम्परेचर वाला दूध इसलिए डालना है, जैसे ही आप दूध डालेंगे तो दूध फटने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो गैस की फ्लेम को एकदम कम कर दीजिए और फिर दूध डालिए और एक चम्मच इसमें डाल दीजिए नमक, नमक स्वाद अनुसार, और इन सभी को अच्छे से पका लेना है। तो गाइस आपने रेस्टोरेंट में जो methi matar malai खाई होगी उसका स्वाद थोड़ा मीठा आता है। इसे ढककर पकाना है और इसे अच्छे से कुक होने देना है। जैसे ही इसमें उबाल आने लगेगा तो आप इसको चेक कर सकते हैं। गाइस अभी इसमें उबाल नहीं आया है तो मैं यहाँ इसमें डाल रही हूँ कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को मैंने हाथों से अच्छे से क्रश करके डाला है ताकि जो हमारी हथेलियों की गर्माहट होती है उससे इसकी खुशबू बढ़ जाती है। तो आपको इसमें कसूरी मेथी यूज़ करनी है। बस आपको इसे अच्छे से मिक्स करना है और डाल देना है इसमें एक चम्मच गरम मसाला और उसे भी अच्छे से पका लेना है। देख सकते हैं कि उबाल आना शुरू हो गया है और मसाले भी हमारे अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम इसमें डाल देंगे डेढ़ चम्मच शक्कर, क्योंकि फ्रेंड्स हम इन सभी मसालों को मेंटेन करने के लिए शक्कर का यूज़ करते हैं। और अगर आप रेस्टोरेंट की जो methi matar malai खाते हो उसमें थोड़ा मीठा स्वाद ज़रूर आता है। अब आपको इसमें डाल देनी है गाइस मलाई। ये घर की बनी हुई ताज़ी मलाई है, वही इसमें आप यूज़ कीजिएगा। इससे इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है और बहुत ही टेस्टी लगती है क्योंकि ये फ्रेश बनी हुई मलाई है। अब आप देख सकते हैं इसका कलर बहुत अच्छा और चेंज हो गया है। और अब बस आपको इसे एक से दो मिनट और पकाना है ढककर। ढक्कन लगा दीजिए और थोड़ी देर और पका लीजिए ताकि सारे मसाले और सारे फ्लेवर आपस में घुल मिल जाए। बस अब आप देख सकते हैं बहुत कमाल की ये रेसिपी बनके तैयार हो गई है। अब आप देख सकते हैं इसकी थिकनेस भी बहुत मेंटेन है और इसके ऊपर ऑयल भी बहुत अच्छा निकल कर आया है। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी तो एक बार बनाना ज़रूर बनता है। इन सर्दियों में अगर आपने methi matar malai अभी तक नहीं बनाए हैं तो इसको ज़रूर बनाइए और बनाकर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और आपका हर कमेंट हमारे लिए बहुत मायने रखता है। तो गाइज़, आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए और हमें इसी तरह मोटिवेट करते रहिए। Thank you for watching.